प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
नमस्कार, astro tak में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज बात करते हैं चंद्र ग्रहण के मध्य आप क्या उपाय करें या चंद्र ग्रहण के दिन क्या उपाय करें जिससे चंद्रमा सहित सभी नवग्रह आपके होंगे बलिष्ठ, सभी अरिष्ट ग्रह आपको आपके जीवन में शुभ प्रभाव देंगे और आपका जीवन बनेगा खुशहाल। इस विषय में जानकारी देते हैं। जैसे कि इस साल टोटल चार ग्रहण हैं और दो उपछाया ग्रहण हैं। जैसे कि अभी 20 अप्रैल को आपका सूर्य ग्रहण था, 5 मई को आपका उपछाया ग्रहण है, फिर इसके बाद आपका 28 अक्टूबर को चंद्र ग्रहण है, जो कि यह भारत में दृश्य होगा, ये देखा जाएगा, इसका ग्रहण काल और सूतक काल मान्य होगा। बाकी जो तीन सूर्य ग्रहण हैं इनका ना सूतक काल मान्य होगा ना ग्रहण काल मान्य होगा। इसके बाद उपछाया ग्रहण एक और पड़ेगा, वो आपका 2024 में है, लेकिन इसी संवत्सर 2080 में आपको पड़ेगा। तो आप चंद्र ग्रहण के मध्य क्या करें या चंद्र ग्रहण के दिन क्या करें जिससे आपके जीवन में चंद्रमा सहित सभी नवग्रह अरिष्ट ठीक होंगे। आपको करना क्या है, क्योंकि भगवान शिव का मेन प्रतिनिधित्व करने वाला ये ग्रह है, भगवान शिव का उपासक ये ग्रह है, भगवान शिव के मस्तक में विराजमान यह ग्रह है, यह जल तत्व का प्रधान ग्रह है। हमारे शरीर में जो सबसे ज़्यादा जल तत्व रहता है वो चंद्रमा ग्रह की ही प्रधानता रहती है और हमारे जीवन में जल की प्रधानता पंच तत्वों में से एक है, जिसको कहते हैं कि क्षिति जल पावक गगन शरीरा पंच रचित यह अदम शरीर। जो पांच चीज़ें हैं उसमें से एक जल तत्व में खास जो हमारा रोल दे, रोल करता है वह चंद्रमा करता है। और चंद्रमा वैसे भी मन का कारक ग्रह है, चंद्रमा मनसोजा। तो मन की हमारी जो गति है वो बड़ी ही ऐसी गति है जिसके विषय में यदि कंट्रोल पाना है तो चंद्रमा को ठीक करना बहुत जरूरी है। व्यक्ति की जिंदगी की सबसे बड़ी ताकत और सबसे बड़ी धरोहर उसका अपना मनोबल है। तो चंद्रमा को ठीक करने के लिए आप जो ये उपाय करें वो उपाय ये हैं कि भगवान शिव की आराधना, चंद्रमा ग्रह का जाप और चंद्रमा का छोटा सा छोटा मंत्र मैं आपको बता देता हूँ, ओम सोम सोमाय नमः।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
इस मंत्र का आप जाप करें और उसके साथ साथ आपका ये जो ग्रहण है ये बुद्ध पूर्णिमा यानी बुद्ध जयंती, ये पूर्णिमा के दिन लगेगा, तो उस दिन आप चाहें तो भगवान विष्णु की भी आराधना कर सकते हैं, भगवान विष्णु की पूजा पाठ कर सकते हैं। इससे आपके एक ग्रह नहीं सभी नवग्रहों की शांति होगी। भगवान शिव की आराधना करते ही आपके शनि हैं, आपके राहु हैं, केतु हैं, चंद्रमा हैं, इन सभी ग्रहों की शांति होती है। वैसे भी आप यदि ज्योतिष शास्त्र को उठा के देखें तो भगवान विष्णु और भगवान शिव के ही शरीर से ये सभी ग्रहों की उत्पत्ति है, सभी ग्रह उनके ही शरीर से उत्पन्न हुए हैं। तो जब विशिष्ट देव की यानी देवों के देव महादेव की आप आराधना करेंगे, जिसको हर हर महादेव करते कहते हैं, जो हर पीड़ा को हर कष्ट को हरण करने वाले हैं, हर तरह का सुख प्रदान करने वाले हैं, ऐसे देवों के देव महादेव का यदि आप उस दिन स्मरण करते हैं, उनके मंत्र का जाप करते हैं, जैसे ओम नमः शिवाय, या आप जो है शिव गायत्री मंत्र तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्, या जैसे आप महामृत्युंजय का मंत्र जाप करते हैं, या नहीं कुछ आता है तो ओम सोम सोमाय नमः कहते हैं, तो निश्चित रूप से आपकी ये सभी नवग्रह जो अरिष्ट हैं ये ठीक होंगे। और आप उस दिन फिर चाहें तो थोड़ा दान भी कर सकते हैं, जैसे सफ़ेद वस्तुओं का दान, सफ़ेद आपका चावल है, चीनी है, दही है, दूध है, सफ़ेद वस्त्र है आदि चीज़ों का दान करेंगे, उससे आपका चंद्रमा निश्चित रूप से बलिष्ठ होगा। आप अपने जीवन में चंद्रमा से पा रही जो अरिष्टता है उसमें आप जो है सफलता पाएंगे, क्योंकि चंद्रमा मन का, मनोबल का, मानसिकता का, चित्त का, चिंतन का, माँ का विशेष कारक ग्रह है। चंद्रमा ही ऐसा ग्रह है कि हमारे जीवन में जो तत्कालीन घटना होती है वो अच्छी हो या बुरी, उसमें चंद्रमा का रोल शत प्रतिशत रहता है। तो चंद्र ग्रहण के मध्य आप भगवान शिव की आराधना करें, चंद्रमा की आराधना करें। शिव की आराधना से सभी नवग्रह ठीक होंगे। चंद्रमा की आराधना से चंद्रमा ग्रह विशेष रूप से आपका ठीक होगा और आपको शुभ फल प्रदान करेगा। और शिव की आराधना से प्रत्येक आपके जो है ग्रह बलिष्ठ होंगे, ठीक होंगे। तो ये आप इस तरह से करें, निश्चित रूप से आपके जीवन में खुशहाली आएगी। नमस्कार।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।